नमस्कार लक्समी खाने खाजरा में आपका स्वागते हेलो फ्रेंड्स केसे हो आप सब आईए आज हम बनाते हैं राजस्तानी गट्टे की सबजी बिना प्याज और बिना लशन के खाने में तो टेस्टी है बनने में भी बहुत इजी है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए लिया हमने एक बावल बेशन अब हम इसमें एड़ खरेंगे फार्ट चमच हल्दी पाउडर एक चमच लाल मेट्ची पाउडर फार्ट चमच गरम मसाला फार्ट चमच हींग एक चमच नमक नमक हम अभी कमी डालेंगे बाकी सबजी बनाएंगे तब हम इसमें एड़ खरेंगे नमक और तेल एक से डेल समच तेल लेंगे और इसे मिक्स कर देते हैं इसके हम गटे बनाएंगे जो कि राजस्तन में खास बनाए जाती है सबजी अब हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डालके गुन लेते हैं इसे हाथ से अची तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारी चीजे अची तरह से मिक्स हो जाएं ये लिया है हमने एक कप पानी जिसे हम थोड़ा थोड़ा इसमें एड़ करेंगे इससे न ज्यादा टाइट गुनना है न ज्यादा लूज गुनना है इसलिए पानी का यूज थोड़ा थोड़ा ही करें साथ में नहीं करें ये गुंद के रेडी हो गया पांस मिनट रेस्ट कर छोड़ देते हैं पांस मिनट रेस्ट होने के बाद हम इसके गटे बनाएंगे और इससे बुनने के लिए 1 थड़ का पानी यूज हुआ है यहां लिए हमने एक कड़ई और इसमें पानी डाल दिया है क्योंकि हम इसमें गटे का उबालने वाले हैं उबालने के बाद सब्जी बनेगी गेस को कर दिया हूं पानी गरम हो रहा है फिर हम गटे बना के इसमें यड़ गरेंगे जब तक पानी गरम हो रहा है हम गटे बना लेते हैं 10 मिनट हो गए हैं आते को थोड़ा सा मसल लेते हैं और पानी भी हमारा साइड में गरम हो रहा है अब हम इसके 5-6 लोईयां बनाएंगे एक गोले बन गए हैं अब हम इनको रोटी बेलने वाले चकले पर रखके इसको लम्मा लम्मा रोल करेंगे ऐसे ही सारे रोल बना लेंगे हमारे गटी के सारे रोल बन गए हैं इधर पानी भी गरम हो गया है तो हम इनको रोल को इसके एड़ कर देते हैं उबलने के लिए थोड़ा सा ही ने चला देते हैं ताकि एक दूसरी के चिक्के नहीं और कड़ाई को रखके इनको उबलने देते हैं गटे चेक कर लेते हैं अभी इसे दो से तीन मिनट और उबालना है फिर गटे की सब्ची बनेगी वापस जब देते हैं गट्टे बन गए हैं गेस को कर देती बन और इसे ठाट थंडा होने देते हैं, गट्टों को थंडा करके हमने इस तरह से कट कर लिया है, अब हम इसकी सब्ची बिलाएंगे, एक लिए हमने कड़ाई, गेस को कर दिया है ओन, और इसमें हम डेढ़ बड़ा समच तेल डालेंग तेल गरम हो गया है हम इसमें एड़ करेंगे आदर चम्मच जीरा और एक तेज़ पता जिसको हमने 2 टूड़े कर दिये हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे 1 थर चम्मच हीम क्योंकि थोड़ी सी हिंग हमने पहले डाली है और आप हम इसमें गटे को जो हमनें काटके रखे थे उनको फ्राई करेंगे प्राई करेंगे फ्राई जरने जिए गटे का स्वाल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है सब्दी बहुत अच्छी बनती है गेस को रखेंगे लो मीडियम पर आप हम इसमें एड़ करेंगे 1 थर्ड चमच्छ हल्दी पाउडर 1 चमच्छ लाल मिर्ची पाउडर 1.5 चमच्छ धन्या पाउडर 1 थर्ड चमच्छ गरम मसाला थोड़ा गरम मसाला आमने पेले एड़ किया हैं 1 थर्ड चमच्छ जीरा पाउडर और इन्हें अच्छी तरसी मिक्स कर लेते हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे स्वादनुसा नमक नमक भी हमें थोड़ा सा पेले एड़ किया हैं इसलिए भी थोड़ा ही एड़ करेंगे और अब हम इसमें एड़ करेंगे एक कप पानी और इसे अच्छी तरसे मिक्स कर देंगे आज हम बना रहे हैं रजस्तानी साधियों आली गट्टे की सब्ची जो कि खाने में तो टेस्ती है ही बनने में बहुत आसान है अब इसे रखके पांस मिनिट होने देते हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे आदा इंस टुकड़ाद रखका जिसको हमने कस लिया है और आधी हरी मिर्ची जिसको हमने बारी कटिंग कर लिए हैं इन सब को मिक्स करके इसको ढग लगा के दो से पांस मिनिट होने देते हैं अब हम इसमें एड़ करेंगे आधा माउन दई है जो हमने इसको फेंट लिया है दई को हमने इसमें कोई खटाई में एड़ की है हम चुरूब अगरा तो हम इसमें दई एड़ करेंगे इसे अच्छी तरह से लिए जब आप दई एड़ करो गेस को सिम पे रखें और वापस ढग देते हैं सब्जी को चेक कर लेते हैं सब्जी बन गई है अब हमाईस में एड़ करते हैं थोड़ा सा हारा धनिया और गेस को कर दें दें बन सब्जी को सार्व करते हैं कि बेशन की है इसके लिए सब्जी की ठीकनेस ऐसी रखें क्योंकि बाद में ये थोड़ी टाइट होने वाली है इसलिए ये आपकी सब्जी थोड़ी ठीक ज्यादा हो जाए तो आप उसमें थोड़ा सा गरम पानी करके एड़ कर सकते उसमें तो सब्जी अच्छी बन साधियों वाली गट्टे की सब्जी बन के रेड़ी अब हम इसके उपर थोड़ा सा धनिया स्प्रिंगल कर देते हैं और साथ में लगा देते हैं लाल मिर्ची यह देखने में तो अच्छी है ही खाने में भी बहुत टेस्टी है अब एक बर बनाएं ज़रूर यह आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सेर करें सबिस्क्राइब करें जो नए हैं वो सबिस्क्राइब करें ताकि आगे का नोटिपिकेशन उनको मिलता रहे यह पुआ झायो जती है जस्टी है हुआ करें?